हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज 10 जनवरी 2021 और कल यानी 11 जनवरी मंडे से 15 जनवरी तक एक नया ट्रेडिंग वीक स्टार्ट होने जा रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जान लेंगे कि जो कि इंडिया का सबसे पॉपुलर इंडेक्स है nifty 50 का क्या हाल रहेगा ये ट्रेडिंग वीक में, यानी nifty 50 का कंप्लीट एनालाइज करेंगे। और उसके साथ साथ मैं रिटेल निवेशक को ये अलर्ट भी करना चाहता हूँ कि दोस्तों यहाँ पे आप गलती से भी कोई भी फ्रेश पोजीशन मत बनाना nifty 50 को लेके, ठीक है, कोई भी पुट्स बाई या सेल, क्योंकि कभी भी बहुत बड़ा गिरावट हो सकता है। तो दोस्तों चलिए आज का एनालाइज स्टार्ट करते हैं। वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT account open कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT account बन जाएगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। nifty 50 इंडेक्स का तीन महीने का चार्ट पैटर्न। सबसे पहले हम आरएसआई इंडेक्स देखेंगे। देखिए आरएसआई सिचुएशन जो बता रहा है nifty 50 का ओवरबॉट जोन में चल रहा है 77.38, यानी ओवरबॉट जोन में चल रहा है। 80 क्रॉस कर जाने के बाद दोस्तों ये हाईली ओवरबॉट जोन पे चला जाएगा और इस टाइम पे दोस्तों आपको कोई भी nifty में पोजीशन बनाना बहुत ही गलत होगा, ठीक है, क्योंकि कभी भी nifty में बहुत बड़ा कोई करेक्शन आ सकता है। छोटा मोटा करेक्शन बीच में एक दो बार आया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं रेड कलर का जो यहाँ पे कैंडल्स है, बट को बहुत बड़ा करेक्शन नहीं आया, जैसे कि जो कि हम लास्ट दिसंबर में देखने को मिला था जब यूके में लॉकडाउन का मतलब डिक्लेयर किया था उस यूके गवर्नमेंट ने, उस टाइम पे ट्वेंटी थर्ड दिसंबर जितना मुझे याद हो रहा है, उस टाइम पे यहाँ पे ये जो रेड कलर का बड़ा वाला जो कैंडल दिख रहा है उस टाइम पे काफ़ी बढ़िया यहाँ पे करेक्शन हुआ था। बट अगर आप देखोगे तो nifty 50 का लास्ट लगभग दो महीने से, नवंबर से आप देखिए जब से nifty ये बारह हज़ार का लेवल क्रॉस किया है, उसके बाद दोस्तों आप देखिए कोई बहुत बड़ा कोई यहाँ पे करेक्शन नहीं देखने को मिला nifty के अंदर। बट दोस्तों अभी टाइम हो गया है nifty को थोड़ा सा करेक्ट होने का। बहुत लोग यहाँ पे घबराने घबरा जाएगा। मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि जब भी मार्केट में करेक्शन होता है वो घबराने का टाइम नहीं है, बल्कि अच्छे शेयर आपको डिस्काउंट में मिलेगा, उस टाइम पे आपको अच्छे शेयर पिक करना है। देखिए nifty 50 तो कोई सिंगल शेयर नहीं है, nifty 50 क्या है, एक ग्रुप ऑफ शेयर्स, ठीक है। और nifty 50 को चलाता क्या है, फर्स्ट जो टॉप टेन शेयर है जिसका वेट nifty 50 में सबसे ज़्यादा है, जैसे कि रिलायंस, जैसे कि टीसीएस, जैसे कि HDFC, HDFC bank, ICICI bank, Infosys, इस टाइप का शेयर। ये सब शेयर दोस्तों आपको बहुत ही चीप प्राइस में मिलेगा, डिस्काउंट में मिलेगा। ये सब शेयर पिक करने का बहुत ही बढ़िया मौका जब भी मार्केट करेक्शन होगा। अब बात करूंगा nifty 50 अगर करेक्शन हुआ, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि कल ही यानी मंडे बाजार ओपन होने के साथ साथ ही करेक्शन हो जाएगा, बट हाँ ये हफ्ते के अंदर कभी भी हो सकता है। यही मैं अलर्ट कर दे रहा हूँ आपको, एक दो दिन के अंदर, या तो ट्यूसडे या तो वेडनेसडे या तो कल भी हो सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि कल नहीं हो सकता।
अब बात आता है कि nifty में अगर करेक्शन हुआ तो nifty का सपोर्ट लेवल क्या रहेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा भाग चुका है। तो पहला जो सपोर्ट लेवल रहेगा nifty के लिए वो होगा चौदह हज़ार का लेवल। यहाँ पे आप देख सकते हैं चौदह हज़ार का लेवल बढ़िया सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अगर फर्दर गिरावट हुआ nifty के अंदर, अगर फर्दर गिरावट हुआ तो ये जो लेवल निकल के आ रहा है तेरह हज़ार सात सौ पचास का लेवल, ये बढ़िया सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा। क्योंकि इसके पहले हमने देखा है कि ये जो तेरह हज़ार सात सौ पचास का लेवल पे कुछ टाइम तीन चार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया था और फेस करके यहाँ पे दिसंबर की लास्ट वीक में यहाँ पे गिरावट हुआ था, बहुत बढ़िया गिरावट हुआ था, लगभग तेरह हज़ार के आसपास, तेरह हज़ार दो सौ के आसपास शेयर प्राइस मतलब nifty आ गया था। उसके बाद से वहाँ पे कंटिन्यूसली तेज़ी रहा, लगभग बीस दिन हो गया, बीस बाईस दिन हो गया, कोई भी अभी भी कोई करेक्शन देखने को नहीं मिला। तो इसके कारण मैं यहाँ पे आपको बोल सकता हूँ जो सबसे पहला सपोर्ट है चौदह हज़ार, अगर चौदह हज़ार का लेवल ब्रेक कर गया तो तेरह हज़ार सात सौ पचास का लेवल मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ। जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है तेरह हज़ार सात सौ पचास और जो इमीडिएट सपोर्ट पॉइंट है वो होगा चौदह हज़ार। जो कोई अगर छोटा मोटा गिरावट हुआ, ठीक है, तीन सौ ढाई सौ पॉइंट का, तो चौदह हज़ार में ही सपोर्ट मिल जाएगा। अगर उससे ज़्यादा बड़ा गिरावट हुआ यानी पाँच सौ छः सौ पॉइंट का गिरावट हुआ तो तेरह हज़ार सात सौ में सपोर्ट मिलेगा। बट मुझे लगता है कि nifty का अभी जो सिचुएशन है चौदह हज़ार तीन सौ सैंतालीस रुपये, जो कि लास्ट फ्राइडे के दिन था ऑल टाइम हाई के आसपास, तो nifty मुझे लगता है कि चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास जाके यहाँ पे गिरावट होने का चांस सबसे ज़्यादा है। चौदह हज़ार पाँच सौ का लेवल टच करने के बाद या तो उसके आसपास जाके फिर नीचे की तरफ बढ़ सकता है। चलिए इसका थोड़ा लॉन्ग टर्म का चार्ट देखिए, जो कि मैं आपको बोल रहा था। देखिए ये जो बारह हज़ार का लेवल है ना, बारह हज़ार का लेवल देखिए नवंबर के पहले, नवंबर में तो बारह हज़ार का लेवल आराम से क्रॉस कर रहे, बट बारह हज़ार का लेवल nifty को क्रॉस करने में बहुत टाइम लगा, लगभग तीन महीने लग गया था। देख सकते हैं तीन महीने के अंदर nifty ने बार बार बारह हज़ार के लेवल पे, ये अगस्त सितंबर एंड अक्टूबर पूरा महीना बारह हज़ार के लेवल पे बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। कभी ग्यारह हज़ार पाँच सौ पे, क्या अभी बारह हज़ार पे, यहाँ पे अब अक्टूबर में तो बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंस फेस किया था बारह हज़ार के लेवल पे, बट उसके बाद देखिए कोई बहुत बड़ा यहाँ पे करेक्शन नहीं हुआ। तो रिटेल निवेशक को मैं यही अलर्ट करना चाहता हूँ कि nifty में कभी भी गिरावट हो, हो सकता है दोस्तों, क्योंकि ये जो तेज़ी है इसके बस एक ही कारण है कि मतलब को जो हमारे कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीन है वो मार्केट में अभी अवेलेबल होना स्टार्ट हो रहा है। तो इसके चलते दोस्तों बाज़ार बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखा रहा है और पॉजिटिविटी का दोस्तों एक लिमिट होता है। कोई भी कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, कोई भी इंडेक्स क्यों ना हो, चाहे nifty 50 हो चाहे SENSEX हो, कोई भी इंडेक्स दोस्तों कभी भी ओवरबॉट जोन में नहीं रह सकता, जो कि आज nifty 50 चल रहा है seventy seven point three eight का चल रहा है इसका आर एस I index. इसका बोलिंजर बैंड का देखिए कंडीशन देखिए, इसका जो अपर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है ठीक वहीं जहाँ पे आज nifty खड़ा है, ठीक है। यानी अभी करंटली nifty उसका बोलिंजर बैंड का अपर बैंड के ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। इसके पहले भी हमने देखा इस टाइम पे देखिए जब यहाँ पे nifty यहाँ पे ऊपर देखिए यहाँ पे आ गया था, इसका बोलिंजर बैंड के ऊपर आ गया था, वहाँ पे गिरावट हुआ। इस टाइम पे भी देखिए जब ऊपर की तरफ nifty बढ़ने लगा तब गिरावट हुआ, ठीक है। ठीक यही सिचुएशन है दोस्तों।
इसका देखिए जो मिडिल बैंड का नंबर निकल के आ रहा है, जो कि मैं बोल रहा था तेरह हज़ार सात सौ पचास के आसपास यहाँ पे nifty को बढ़िया सपोर्ट मिल रहा है, ठीक है। वही सपोर्ट लेके इस टाइम पे दिसंबर की ट्वेंटी थर्ड या ट्वेंटी फोर्थ को यहाँ पे आप देख सकते हैं, वही मिडिल बैंड पे ही सपोर्ट लिया था। तो दोस्तों होपफुली आपको समझ आ गया हो nifty का सपोर्ट क्या है, क्या इसका टारगेट होगा, क्या इसका रेजिस्टेंस। अब बात करेंगे हम सीधा nifty 50 के वेबसाइट में चलेंगे, अब अलग अलग सेक्टर की इंडेक्स देखेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन nifty लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी था। लास्ट अगर आप देखोगे तो दो हफ्ते से nifty हर दिन 200 पॉइंट 100 पॉइंट करके भाग रहा था। तो सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे सेक्टरल वाइज अगर भागा है लास्ट डे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटो सेक्टर सबसे ज़्यादा भागा और बैंकिंग सेक्टर लास्ट एक दो महीने से बहुत ज़्यादा चल चुका है। ऑटो सेक्टर भी लास्ट डे बहुत ज़्यादा चल चुका है, एनबीएफसी बोलिए। और अगर बात करूँ मैं आईटी सेक्टर, चाहे Wipro, TCS, Infosys, HCL Tech, इस टाइप का स्टॉक भी बहुत ही ज़्यादा चल चुका है आईटी सेक्टर। बट अभी ये सारे स्टॉक को दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन होने होते हुए आपको देखने को मिल सकता है। बट nifty को अभी अगर कोई बचा सकता है वो है रिलायंस। ये आपको भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि रिलायंस एक एकमात्र ऐसा स्टॉक है दोस्तों जो कि अभी भी उस लेवल पे नहीं है जो कि रिलायंस का होना चाहिए। यानी रिलायंस का जो ऑल टाइम हाई है 2400 का लेवल, उस लेवल से काफ़ी नीचे है, 2000 के नीचे रिलायंस चल रहा है। अगर रिलायंस चल गया तो nifty 50 में करेक्शन आना और थोड़ा डिले हो सकता है, ठीक है। ये ध्यान देना दोस्तों, ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रिलायंस अगर चल गया तो nifty 50 में और थोड़ा लेट करेक्शन हो सकता है। क्यों क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे nifty 50 में 50 स्टॉक तो है, बट उसमें ज़्यादा वेटेज है रिलायंस का, ऑलमोस्ट 10% की ऊपर वेटेज है रिलायंस का अकेले nifty 50 में अंदर। तो इसके कारण सबसे ज़्यादा मतलब वेटेज होने के कारण अगर रिलायंस में ये सामने जो ट्रेडिंग वीक है 11 जनवरी से 15 जनवरी तक, ये ट्रेडिंग वीक में अगर रिलायंस चल गया तो nifty 50 में जो करेक्शन वो थोड़ा और लेट हो सकता है। बट मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन होना भी चाहिए, ठीक है। तो अब हम देख लेंगे अभी डो जोन यानी जो कि यूएस का एक बहुत ही पॉपुलर इंडेक्स है, उसका क्या हाल है। लास्ट डे फ्राइडे के दिन देखिए डो जोन यहाँ पे ऑलमोस्ट फ्लैट में ही क्लोजिंग दिया, 0.8% की तेजी। अगर आप एक महीने का देखोगे तो दोस्तों डो जोन उतना ज़्यादा नहीं चला जितना nifty 50 चला है, ठीक है। nifty 50 का मतलब कंडीशन बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, बहुत ही ज़्यादा चल चुका है। डो जोन देखिए एक महीने में साढ़े तीन परसेंट के करीब चला है, बट nifty 50 अगर आप देखोगे तो पाँच छः परसेंट के ऊपर चल गया, ठीक है। तो इसी कारण से मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन रुपीज़ भी डॉलर के अगेंस्ट पे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। कुछ टाइम पहले यहाँ पे देखिए चौहत्तर का जो एक डॉलर के अगेंस्ट में चौहत्तर रुपये चल, ऊपर चला गया था, लगभग साढ़े चौहत्तर का लेवल पे आसपास चला गया था, वहीं बीच में तिहत्तर के नीचे भी आ गया था, ठीक है। अगर मैं पाँच दिन का यहाँ पे दिखाऊँ तो यहाँ पे देख सकते हैं तिहत्तर के एक बार नीचे भी आ गया था, ठीक है। और करेंटली nifty जो हमारा इंडियन रुपीज़ भी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगा नज़र आ रहा है। अगर मैं एक साल का बात बोलूँ तो यहाँ पे देखिए जब यहाँ पे पूरे इंडिया में लॉकडाउन हुआ था तब यहाँ पे छिहत्तर सतहत्तर रुपये में चल रहा था। उसके बाद से दोस्तों कंटिन्यूसली जो इंडियन रुपीज़ है, इंडियन करेंसी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होते हुए नजर आ रहा है। तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव के अंदर अभी एक करेक्शन होना तय है। अब देखना यह है कि करेक्शन कहाँ तक हो सकता है। सपोर्ट मैंने आपको बता दिया, सबसे पहला सपोर्ट है चौदह हज़ार का लेवल, ठीक है। उसके बाद जो सपोर्ट है तेरह हज़ार सात सौ पचास का लेवल, ये दोनों लेवल पे मेरे ख्याल से सपोर्ट मिल जाना चाहिए। अगर यहाँ पे मिल गया सपोर्ट तो आगे दोस्तों फरवरी जनवरी में nifty 50 और आगे बढ़ेगा, क्योंकि सामने बजट भी आने वाला है। तो बजट में भी एक बार करेक्शन होता है, सबको पता है कि हर बजट में एक बार nifty 50 या पूरा शेयर मार्केट थोड़ा सा करेक्ट होते हुए नजर आता है। अब देखना यह है कि ये ट्रेडिंग वीक में क्या चलता है। तो दोस्तों होपफुली आपको समझ आ गया। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।